नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी IAS अधिकारी बनी लड़की की व्यथा और दर्द सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनने के बाद आपका दिल भी बोल उठेगा कि तू घर से ही कुछ कर और आप भी IAS IPS बनने की ठान लेंगे। जी हाँ, ये कहानी है एक जिला अधिकारी बनी लड़की की, एक 26 साल की लड़की रितु, जिसका लक्ष्य IAS अधिकारी बनना था, जिले की कमान संभालना था। एक दिन रितु अपने गांव हरियाणा के अपने गांव से दिल्ली आ रही होती है। क्योंकि आज रितु बस से आ रही थी तो आदतन वह अपनी हिस्ट्री की किताबें निकालकर बस में ही पढ़ने लगती है। तभी अचानक बस रुकती है और तीन नौजवान युवक लड़के बस में चढ़ते हैं। क्योंकि जहां रितु बैठी होती है उसके बगल की सीटें खाली होती हैं, तभी लड़के धमाक से रितु के बगल आ बैठ जाते हैं और बस चल पड़ती है। लड़के रितु के बगल में बैठे होते हैं, लेकिन रितु को इस बात का जरा भी इल्म नहीं था कि बस कहाँ रुकी, कौन आया और कहाँ बैठा, क्योंकि रितु तो अपनी हिस्ट्री की किताबें पढ़ते पढ़ते हड़प्पा सभ्यता में खो गई होती है। कुछ मिनटों बाद वे लड़के लड़कियों के बारे में ही अजीब बात करने लगते हैं और अब जब यह बात रितु के कानों तक जाती है तो उसे अंदाजा लग जाता है कि लड़के ये बातें रितु को ही सुनाकर बोल रहे होते हैं। धीरे-धीरे लड़के रितु को छेड़ने पर आमदा हो जाते हैं। अक्सर लड़कियों को ऐसी इव टीजिंग यानी कि छेड़छाड़ का सामना करना पड़ता है, लेकिन रितु उन आम लड़कियों जैसी तो थी नहीं। उसे भली बात मालूम थे कि उसके अधिकार क्या हैं। आखिरकार रितु थी तो एक UPSC की स्टूडेंट। रितु ने झट से लड़कों को वार्न करते हुए आईपीसी की धाराओं की जानकारी दी। रितु ने साफ शब्दों में कहा और इशारा करते हुए कहा कि यदि फिर से इस प्रकार की अश्लील टिप्पणी कानों तक पहुंची तो आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन ए और धारा तीन सौ चौवन डी के तहत मुकदमा पंजीकृत करवाऊंगी। इतने में दिल्ली आ जाता है। रितु अपना सामान उठा बस से बाहर आ जाती है, लेकिन उसे यह नहीं पता था कि मुश्किलों की तो अभी शुरुआत हुई है। दरअसल रितु, जो कि हरियाणा के एक छोटे से गांव की रहने वाली थी, वह UPSC की तैयारी करने दिल्ली आ रही थी और हरियाणा में तो बेटियों को पढ़ाना अपराध की श्रेणी में आता है, लेकिन बेचारी रितु अपने माँ-बाप को कैसे भी मनाकर दिल्ली आ रही थी। अब रितु दिल्ली पहुंच चुकी थी और झट से एक ऑटो वाले को इशारा कर पूछती है, भैया राजेंद्र नगर चलोगे? ऑटो वाला झट से हाँ बोल देता है और अब रितु दिल्ली के IAS हब कहे जाने वाले राजेंद्र नगर में पहुंच जाती है।
जहां लाखों की भीड़ में स्टूडेंट UPSC की तैयारी करते हैं और ऐसा माना जाता है कि हर साल बड़ी संख्या में ये राजेंद्र नगर भारत सरकार को IAS अधिकारी देता है। रितु राजेंद्र नगर को देखकर खुश भी होती है और घबराती भी है। राजेंद्र नगर जहां कदम कदम पर IAS की किताबों की दुकानें, प्रिंटिंग प्रेस इत्यादि होते हैं। ये देख रितु की आंखें किताबों के बीच खो जाती हैं और वह यह प्रण करती है कि मुझे बनना तो IAS टॉपर ही है। लेकिन यह रास्ता शायद रितु के लिए आसान नहीं था। उसे नहीं मालूम था कि बस वाली छोटी घटना उसके तैयारी में बाधक बन जाएगी। अब रितु दिल्ली के एक नामी जानी कोचिंग में एडमिशन लेती है और ऐसा माना जाता है कि यदि आपको IAS की परीक्षा में ऑल इंडिया रैंक 1, 2 इत्यादि पाना है तो इस कोचिंग में दाखिला लेना ही पड़ेगा। बहरहाल रितु कोचिंग में दाखिला ले तो लेती है, लेकिन जैसे ही रितु पहले दिन कोचिंग के लिए, कोचिंग क्लास के लिए जाती है, उसकी नज़र उन तीन लड़कों से मिलती है जिन्होंने बस में रितु को परेशान किया था। उन्हें देख रितु थोड़ा असहज और असामान्य महसूस तो करती है, लेकिन अगले ही पल अपना ध्यान हटाते हुए क्लास पर फोकस करने लगती है। दरअसल वो तीनों लड़के जिन्होंने रितु को छेड़ा था वे भी UPSC की तैयारी करने वाले ही छात्र थे और रितु को हिस्ट्री की किताबें बस में पढ़ता देख अलग अंदाज में उसे छेड़ने की कोशिश कर रहे थे। अब इधर रितु अपने पहले दिन की क्लास कर घर आ जाती है और सब कुछ सामान्य चल रहा होता है। तभी देर रात रितु के मोबाइल पर कॉल आनी शुरू हो जाती है और जितनी बार रितु कॉल उठाती और हेलो बोलती तो दूसरी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया जाता और कॉल कट हो जाती। लेकिन फिर अगले ही पल कॉल आती और यह सिलसिला लगातार चलता रहा। अब रितु परेशान हो गई कि आखिरकार देर रात 11 बजे ऐसा कौन हो सकता है जो कॉल कर रहा है और बोलता नहीं और कटने पर फिर से कॉल कर देता है। रितु ये सोचती ही है कि फिर से कॉल आ जाती है और फिर वही सिलसिला। अब रितु परेशान हो चुकी थी और वो अपना सेलफोन स्विच ऑफ कर देती है और क्लास के पढ़ाए गए आज के टॉपिक पर फोकस करती है। क्लास में पढ़ाए गए टॉपिक को तो रितु ने 2 घंटे में ही पढ़कर समाप्त कर दिया, लेकिन उसे यह मालूम था कि UPSC में आज की डेट में करंट अफेयर पढ़ना बहुत ही आवश्यक हो गया है। और रितु जब घर पर थी तब भी दिन के 3 घंटे देकर करंट अफेयर को पढ़ती थी और खुद के नोट्स भी बनाती थी और बार-बार रिवाइज भी करती थी। अब रात के 1 बज चुके थे। रितु अपने करंट अफेयर के पोर्शन को शुरू करने के लिए अपने सेलफोन को स्विच ऑन करती है ताकि वह फोन में देखकर करंट अफेयर पढ़ सके। अब जैसे ही वह फोन को ऑन कर एक करंट के इशू को डील कर रही होती है, पढ़ रही होती है, वैसे ही फिर से उसके फोन पर घंटी बजनी शुरू हो जाती है। अब रितु को यह समझ नहीं आ रहा था कि वह करे तो क्या।
रितु परेशान होकर नंबर को स्विच ऑफ कर देती है और सो जाती है। और अगली सुबह जैसे ही वह कोचिंग क्लास पहुंचती है तो उसका सामना उन तीन लड़कों से होता है। वह एक दूसरे से बातें कर जोर-जोर से हंसकर कह रहे होते हैं कि घंटी बजी क्या, हेलो हेलो। जैसे ही यह शब्द रितु के कानों में जाते हैं, रितु के कान खड़े हो जाते हैं। और अब रितु को पता चल गया था कि रात में जो कॉल आ रही थी वह इन्हीं लड़कों द्वारा थी, लेकिन वह परेशान थी कि आखिरकार मेरा नंबर इन तक कैसे पहुंचा। रितु आज घर आ जाती है और फिर देर शाम आज रितु फोन पर मैं रितु के फोन पर मैसेज आता है कि हम आईपीसी की धारा 354 से नहीं डरते और समय-समय पर इन धाराओं को तोड़ते भी हैं। मैसेज पढ़ रितु गुस्से में आ जाती है और सोचती है कि कल यह मैसेज पुलिस को दिखा, इनको आईपीसी की धाराओं की पावर दिखाती हूं। लेकिन अगले ही पल उसे घर की याद आ जाती है कि कैसे माँ बाप ने, मम्मी पापा ने मुझे कितनी मुश्किलों में यहाँ भेजा है और यहाँ कोई समस्या हुई तो कहीं मुझे फिर से घर ना जाना पड़ जाए। और अगली सुबह रितु अपने नंबर को बदल देती है। जी हाँ, रितु ने अपने नंबर को बदल दिया था और एक नया नंबर ले लेती है। और इस बार वह यह नया नंबर कोचिंग में रजिस्टर्ड नहीं कराती क्योंकि उन लड़कों को यह नंबर वहीं से मिला था। लेकिन इसके बावजूद लड़के उसे दिन प्रतिदिन कोचिंग क्लास में परेशान करते। अब रितु को ऐसा, ऐसी इव टीजिंग का छेड़छाड़ की आदत पड़ गई थी, लेकिन उसे मालूम था कि उसका लक्ष्य क्या है। इधर लड़कों की इव टीजिंग जारी थी, यानी कि लड़के लगातार उसे छेड़छाड़ में लगे थे। उधर रितु अपनी पढ़ाई में दिन रात एक करती गई, लगातार वह पढ़ाई में घंटों की संख्या बढ़ाती गई। और शायद किसी ने सही ही कहा है कि सत्य कभी पराजित नहीं होता, देर से ही सही, यदि आप सच्चे हो तो उसका सकारात्मक परिणाम मिलता ही है। और यही रितु के साथ भी हुआ। रितु अपने दूसरे प्रयास में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा निकाल लेती है, UPSC की प्री परीक्षा पास कर लेती है और अब कड़े मेहनत से मेंस के लिए लग जाती है। और अब जबकि मेंस की बारी थी तो कोचिंग वालों ने प्री पास कर मेंस दे रहे बच्चों के लिए एक अलग रैपिड बैच चालू किया था। अब रितु का उन लड़कों से सामना नहीं होता और लड़के भी परेशान थे कि आखिरकार वह लड़की गई तो गई कहाँ। लेकिन रितु को तो अर्जुन की तरह सिर्फ चिड़िया की आंख मालूम थी और कहते हैं कि इंसान विषम परिस्थितियों में कभी-कभी कुछ ज्यादा ही अच्छा कर जाता है। ऐसा ही कुछ रितु के साथ हुआ। रितु ने दूसरे प्रयास में UPSC की परीक्षा में अपना परचम लहरा दिया और IAS वाली सीट सिक्योर कर ली। जी हाँ, रितु ने UPSC की परीक्षा में तीन रैंक लाकर इतिहास रच दिया था। अब आज जब नए-नए चमकते हुए बैनर राजेंद्र नगर की गलियों में बड़े-बड़े होर्डिंग के रूप में उन तीन लड़कों को दिखते हैं जिस पर सुनहरे अक्षरों में रितु कुमारी ए I R यानी कि ऑल इंडिया रैंक तीन सौ उनहत्तरवें दूसरे प्रयास में लिखा होता है, तो उन लड़कों के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। जी हाँ दोस्तों, उन लड़कों के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। दोस्तों, यदि आपको अपने लक्ष्य से प्यार है, यदि आप अपने लक्ष्य के प्रति पूर्णतः समर्पित हैं, तो प्लीज आज से ही लग जाए। ये लक्ष्य बहुत ही छोटा है। हम कभी-कभी अपने लक्ष्य को इतना बड़ा मानकर वहीं पर ही सरेंडर कर जाते हैं, लेकिन यदि आप, मैं पूरे दिल से कह रहा हूं, आप अपने दिल से पूछिए कि यदि आप अपने लक्ष्य के लिए पूर्णतः समर्पित हैं तो वो लक्ष्य आपको मिलकर ही रहेगा। आज नहीं तो कल वो लक्ष्य आपके कदमों में होगा। आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि आप हमें अभी तक सुन रहे हैं तो प्लीज इसे अधिक से अधिक शेयर करें ताकि और किसी लड़की की जिंदगी में इस तरह के भूचाल आने से बचें और ऐसे मनचलों लड़कों पर लगाम लगाया जा सके। ठीक है, आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। यदि आप हमें Facebook से अभी देख रहे हैं तो Facebook से डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर शेयर करें, और यदि आप हमें अभी यूट्यूब से देख रहे हैं तो यूट्यूब से भी डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर शेयर करें। चलिए, तब तक के लिए धन्यवाद।